नमस्कार मैं हूँ काजल मिश्रा स्वागत है आपके अन्मन लाई पर आई नजर डालते हिमाचर प्रदेश की मुख्य खबरों पर हिमाचर विधान सभा की शीत कालीन सत्र के पहले ही दिन विपक्ष ने सदन से किया वॉक आउट इससे पहले चर्चा का जवाब देते वे मुख्यमंत्री सुक्विदनर सिंग सुखु ने दिया बयान कि यदि आप बताएंगे कि नए खोले के किन स्कूलों में आपकी सरकार ने भरती किया इस्टाफ तो इस पर करेंगे चर्चा इसके बाद विपक्ष ने नारेबाजी करती वे सदन से कर दिया वॉक आउट राजसिक्षा विभाग में 12 दिसंबर 2022 से पहले जारी हुए तबादला आदेशों को लागू करने पर लगा दी गई है रोक उचसिक्षा निदेशाले ने पुराने तबादला आदेशों पर रिलीविंग और जॉइनिंग नहीं करवाने के जारी की है निर्देश सभी जिला उपनी देश को सहीत कॉलेज और स्कूल प्रिंस्पलों को इस बाबत जारी कर दिया गया पत्र के अंदेखी करने वालों के प्रती होगी सक्त कारवाई प्रदेश में सिमेंट प्लांट बंद करने के विवात पहुँच गया हाई कोट याचिका करता ने अडानी ग्रूप की ओर से सिमेंट प्लांट को बंद करने के निर्णे को दी है चुनावती मामले पर सुनवाई के दोरान अदालत ने याचिका में पाई कुछ तुटिया याचिका करता ने याचिका वापस लेते वे याचिका दुबारा से दायर करने की लगाई गोहार मुखे नयदीश की खंड़पीट ने याचिका करता को दुबारा से याचिका दायर करने की दे दी है छूट हिमाचल में पुलिस कॉंस्टेबर पेपर लीक मामले की जांच कर रही है S.I.T. ने C.B.I. चंडीगर कारेयाले में सौप दिये हैं जांच के सभी दस्तावेश S.I.T. ने स्वेम चंडीगर जाकर दिये हैं दस्तावेश S.I.T. इस मामले की कर रही है जांच परता लब सबता के भीतर S.I.T. का दिकारी हिमाचल में दे सकते हैं दस्ताग पुरभाश्पा सरकार के कारेकाल के दौरान पुलिस कॉंस्टेबल का लीक हुआ था पेपर इस नातक चातरों को अंतरास्री अनुभा प्रदान करने की दिशा में कदम उठाते वे नौरी विश्विद्याले 32 B.S.C. चातरों को एक महिने के पूर्ण प्रयाजित अंतरास्री प्रसिक्षण कारेकरम के लिए भेजेगा बैंकॉक विश्विद्याले के चातर एशियन इंसिट्यूट आफ टेक्नोलोजी के खाद्य क्रिशी और जैसन साधन विभाग में बागवानी और वानीकी के सतत विकास की ओर तक्नीकी प्रगती विशय का बनेंगे हिस्सा शिमला में 22 साल की एक लड़की ने फंदा लगा कर दे दी जान लड़की शिमला में ब्यूटी पालर में करती थी जॉब मिली जानकारी के अनुसार घटना के समय वाप शिमला के कसुम्ठी इस्तित अपने घर पर थी अके लिए पुलिस को किसी भी प्रकार का नहीं मिलाए कोई सुसाइट नो हिमाचल प्रदेश में MBBS एडमिशन में फरजी वाड़ा मामले में आरोपी छात्र को पुलिस ने कर लिया है गिरफतार पुलिस ने सदर थाना शिमला में शिकायत मलने के बाद दर्ज की FIR इसके बाद आरोपी को कर लिया गया है गिरफतार कार्तिक शर्मा के तौर पर हुई आरोपी के पहचान फिलाल मामले की गहन जाच में जुटी है पुलिस हिमाचल के सबसे बड़े अस्पताल IGMC में खत्म हो गई है कोरोना वैक्सीन कब आएगा वैक्सीन का स्टॉक इस पर असमंजस की स्थिती में अस्पताल प्रशासन ऐसे में उठ रहे हैं सवाल कि एक तरफ देश में कोरोना की चौती लहर की शुरू हो गई आहट वही दूसरी ओर हिमाचल के अस्पतालों में खत्म हो गई है कोरोना वैक्सीन हिमाचल में बर्बारी के पुर्वानुमान के बीच बिजली बोर्ड ने अपने सभी करमचारियों की रद कर दिये चुटियां जिन करमचारियों ने एडवांस में ली थी चुटियां उन्हें काम पर लोटना होगा वापस सिफ इमरजेंसी में ही मिलेंगी छूटिया बिजली बोर्ट का सबसे जादा शिमला, चंबा, सिर्मोर और कुलू मनाली के एरिया में बर्बारी के दौरान लाइनों की मरमत करने पर रहेगा फोकस प्रदेश के जन जाती जिला लहॉल स्पीती में लगतार जारी बर्बारी का दौर, रोहतांग, दर्रा और कोकस में हुई ताज़ा बर्बारी, अटटनर, रोहतांग के पास, सिस्फू में भी, गिरे बर्ब के पाहे, मैदानी जिलों में धूंद छाये रहने से, सुबर शाम के समय मौसम में बढ़ गई ये ठंडक, मौसम विग्यान केंदर, शिम्ला ने साथ जनवरी से बारिश और बर्बारी के जता हैं आसार, तो ये थी मार्चर प्रदेश के अब तक ही मुखे खबरें, ऐसी तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रही है, N1 Live